नमस्कार, वीडियो देखने वाले सभी दोस्तों का इस चैनल में हम स्वागत करते हैं। दोस्तों, इस चैनल में आपको ज्ञान को बढ़ाने वाले ज्ञानवर्धक वीडियो दिखाए जाएंगे। दोस्तों, शायद सभी लोग जानते होंगे कि भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था। सोने की चिड़िया वैसे ही नहीं कहते थे, क्योंकि वेदकालीन समय से ही भारत में सोना बनाने की विद्या चली आ रही थी। इस विद्या को हेमवती विद्या और रस विद्या के नाम से जाना जाता था। ये विद्या हेमवती विद्या यानी स्वर्ण सिद्धि विद्या को आज ज़्यादातर लोग कीमियागिरी से जानते हैं। भारतीय रसायन विद्या का इतिहास बहुत लंबा है, फिर कभी इसकी बात करेंगे। आज हम एक जड़ी बूटी के द्वारा तांबे को सोने में बदलने का प्रयोग आपको बताएंगे। styanashi एक ऐसा पौधा है जिसका उपयोग पहले के ज़माने में सोना बनाने के लिए किया जाता था। ये पौधा लगभग ढाई से तीन फीट ऊंचा होता है और सर्वांग कांटेदार होता है। इसके पत्ते को तोड़ने पर पीले रंग का दूध निकलता है और इसके फूल भी पीले रंग के होते हैं। इसका संस्कृत नाम भी स्वर्णक्षीरी और कांचन क्षीरी है। सोना बनाने के लिए स्वर्णक्षीरी का दूध 50 ग्राम लेना है। इसके साथ लाल थोहर, जिसे सेहुड़ से भी जानते हैं, ये लाल रंग का होना चाहिए। इसका दूध भी लाल ही होना चाहिए। इसके बाद तांबे को शुद्ध बना लेना है, जो बिल्कुल शुद्ध होना चाहिए। शुद्ध करने के तरीके भी शास्त्रों में बहुत सारे बताए गए हैं। तांबे को पूरी तरह शुद्ध करके इसका सूक्ष्म चूर्ण बना लेना है। उस चूर्ण को styanashi के पीले रंग के ताजे दूध में मर्दन करना है, घोंटना है। इसके बाद धूप में सुखा लेना है। इस प्रकार से पूरा 50 ग्राम रस उसमें आपको मिला लेना है और सुखा लेना है। ये काम पूरा होने के बाद थोर के दूध में भी इसी प्रकार से ताम्र चूर्ण को घोंटना है और धूप में सुखाए। ये क्रिया पूरी हो जाने के बाद तांबे को भट्टे में पिघलाए। स्वर्णक्षीरी और लाल थोर का दूध अलग से आपको 50-50 ग्राम की मात्रा में पास में रख लेना है। अब ताम्र चूर्ण को लेकर भट्टे में पिघलाए और इसे उस दूध में बुझाए। ये क्रिया सात बार होने के बाद तांबा सोने में कन्वर्ट हो जाता है। तांबा पूरी तरह से स्वर्ण में परिवर्तित हो जाता है। ये वीडियो आपका ज्ञान बढ़ाने के लिए ही बनाया गया है। इस प्रकार के पौराणिक प्रयोगों में कुछ ना कुछ रहस्य छुपाया होता है, जो पूर्ण गुरु बिना संभव नहीं है। अगर आप ये प्रयोग करेंगे तो नहीं होगा, क्योंकि ये सिद्धि बिना गुरु के संभव नहीं है। ये विद्या पौराणिक काल से ही गुरु परंपरा से चली आ रही है, आज भी मौजूद है, लेकिन बिना गुरु के संभव नहीं है। तो दोस्तों, इस प्रकार के ज्ञानवर्धक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।